हेलो फ्रेंड मैं आकाश वेल्कम टू प्लांट केर कीवर आज मैं अपने कार्डेन का फ्लॉग वीडियो लेकर आया हूँ और इसमें मैं काफी कुछ कवर करने वाला हूँ तो वीडियो के सुरुवात यह मैं परसलीन पोजुला का से कर रहा हूँ और यह वीडियो मैं शाम को करीबन साड़े चार के करीबन मैं बना रहा हूँ देख सकते हैं पोचुला का आज शाम तक खिले हुए हैं क्योंकि आज सुबा से ही बारिश हो रहा था दोप निकला नहीं था तो ये प्लांट जो फ्लावर हैं वो अभी तक फेड नहीं हुए हैं और नहीं बंद हुए हैं और यह Merry Gold का Plant देख सकते हैं बहुत ज़्यदा लगी हो चुका है Cutting से भी यह बहुत यह साथा असानी से बारिश हो रही हो Rainy Season हो बहुत यह असानी से यह grow हो जाता है तो मैंने सुचा कि मैं इसकी cutting लगा लेता हूँ क्योंकि मैं इसकी pinching करना भूल गया था तो ये काफी laggy हो चुका है तो आपका भी plant अगर इससा से laggy हो तो आप इस time इसकी धेर सारी cutting ग्रोव कर सकते हैं बहुत ही असानी से ये बारिश हो रही हो तो cutting से grow हो जाता है तो इससा कि मैंने cutting लिया है आप जिसमें दो-तीन leaf node हो वो ले लीजे बहुत ही असानी से grow हो जागा बस मिट्टी अच्छी तयार करिएगा देखिए देख सकते हैं मैंने cocopeat, pearlite, cowden compost और garden soil जिसमें पहले से बचरी मिली हुई है उसे यूज़ करके इन सबी को mix करके एक wilderness soil बना रहा हूँ और इसमें मैं ये merry gold की cutting आज grow करने वाला हूँ इसका update भी मैं 10 days बाद आपके साथ share करूँगा बहुत यसानी से ये तब तक grow हो चुका होगा तो आप भी साकी wilderness soil बना सकते हैं और ना हो तो आप cable sand का यूज़ करके ये फिकेवल बच्चरी का यूज़ करके उसमें भी grow कर सकते हैं उसका भी बढ़िया result देखने को मिलता है और extra पत्तों को आप हटा दीजिए और देख सकते हैं इसमें area root आए हुए हैं पहले से ही तो ये बहुत ही असानी से अब तो grow हो जाएगा तो इससा की तीन से चार cutting मैं इस container में grow करने वाला हूँ और फिलहाल में पास ये दो तीन ही हैं और जो मैंने seed से last year मैंने seed harvest किये थे वो भी फिलहाल अभी रखे हुए हैं उनके भी seed मैंने कुछ डाले थे तो वो भी grow हो चुके हैं और cutting लगाने के पाद पानी डालना मत मैं तो ये rain water use कर रहा हूँ harvest करके मैं रख लेता हूँ जब भी बारिश होता है और cutting grow करता हूँ ये इंडोर प्लांट में मैं rain water ही फिलहाल इस्तमाल करता हूँ इसके लगा देख सकते हैं शाम हो चुकी है तो ये गुल्दो पहरी और ये cosmos दोनों ही अच्छे से bloom करें ये वही bloom होते हैं और flowering कतम होने के बाद इससे धेर सारे seed भी बनाते हैं तो इस साल मैं इसके काफी सारे seed harvest करके रख लूगा वैसे पिछले साल भी रखा था लेकिन वह मिलते ही नहीं है तो इस साल मैं सोच रहा हूँ कि seed का एक में डिपा खरीद लाँ तक कि seed मैं एक ही जगा पर रखों और सही सलामत वो मुझे हर साल मिल जाया इसके लावा देख सकते हैं यह अरेबियन वैक साइवी काफी अच्छे से ग्रो कर रहा है और इस container में मैंने बोगन बेलिया की cutting ग्रो किया था और तीन ऐसे ही यह Chinese toilet भी मैंने इसी में दबाह दिया था तो यह अच्छे स हो गया था हो रहा है और रेनी सीजन है बारिश पे अच्छी हो रही है मौसम भी बहुत ही बढ़िया है तो इसकी cutting भी बहुत ही असानी से grow हो जाएंगी तो यह plant आपके पास नहों तो आप नर्सी से ला सकते हैं 30 रुपीज सके बहुत ही असानी से नर्सी में मिल जाता है और एक बार आट करेंगे तो हमेशा आपके garden में भी यह बना रहेगा फ्लावरिंग नहीं करता है तो इसके पत्ते ही सुन्दा लगते हैं और जब फ्लावरिंग होती है तो पूरा plant फूलों से भर जाता है पोचुलाका की तरह आप इसकी भी ठेर सारी cutting ग्रो कर सकते हैं त तो इससा की cutting लीजिए और extra पतों को आप हटा दीजिए देखसरते हैं मैंने extra पतों को हटा दिया और जो कल प्लांट मैंने इसमें report करे थे हूं उसी में space काफी सारा है तो उसी में मैं इसकी cutting grow कर लूँगा जब यह अच्छे से grow हो जाएंगे तब मैं इस container से निकाल कर जो नर्सी के pot आते हैं नर्सी pot 10 rupees में मिलते हैं उनमें मैं सोच रहा हूं कि इस साल इसके 8 से 10 यह फिक हैं 10 से 20 container इसके तयार करने वाला हूं और एक ही corner पर जहां पर पोचुला का रख्या हुए होते हैं दिवार पर वहां पर मैं इसके खाफी सारे plant रखने की सोच रहा हूं ए आपके पास भी हो तो आप भी इसकी डेसारी cutting ग्रो कर लीजेगा तो इस तार से जितनी भी cutting थी दोनों container में मैंने ग्रो कर लिया है और यह मैंने दो दीन दीन पहले ग्रो किया था तो इस तार से मैं इसकी cutting समय समय पर grow करता ही रहता हूं इसके अलावा यह Mexican petunia इसकी भी आप इस time cutting grow कर सकते हैं आपको ये plant कहीं पर देखने को मिले तो आप इसकी cutting लियाएगा और इसकी अगर आप pruning करते रहते हैं तो साल बर ये plant आपके garden में blooming करता रहता है तो इसे भी cutting से grow करना बहुत ही असान है अगर आपको पूरे साल इसकी cutting का result अच्छा देखने को नहीं मेता है तो आप इस time grow करिएगा बहुत ही असानी से 10 दिन में ही इसमें बहुत ही बढ़िया root आ जाती है और इक cutting मैंने कुछ दिन पहले grow किया था तो उसका भी मैं आज आपको update दूँगा दिखाऊंगा कि उसमें कैसी root अभी बन चुकी है इसके लावा ये rain lily सुबा खिला हुआ था दो color खिलेंगे और ये वो cutting है जो कि मैंने grow किया था और देख सकते उखाणने पर भी ये बहार नहीं आ रहा है इससे पता चला है कि ये grow हो चुका है तो अभी मैं इसे भी मिट्टी से निकाल कर दिखाऊँगा फिल्हाल मैं इन cutting को इस container में grow कर ले रहा हूँ इस दो cutting मैंने लिया है तो इससा कि cutting लेकर कम से कम एक लिपनों मिट्टी में अगर दपा हुआ होगा तो बहुत है इससानी से grow हो जाएगा और जितनी भी कलिया थी उन सभी को मैंने cut कर दिया extra पतों को भी मैंने cut कर दिया है थोड़े बहुत रखे क्योंकि बारिश हो रहा है अगर बारिश आपके area में ना हो रहा है तो आप इसके सभी पते हटा सकते हैं दो तीन पतों को छोड़ कर देख सकते हैं बहुत बड़ी रूट इसमें आ चुकी है तो फिलहाल मैंने इसे इस container से निकाल लिया है अब मैं इसे किसी दूसरे container में grow करूंगा इसके अलावा देख सकते हैं रेलेली में भी काफी सारी कलिया अभी भी आई हुई हैं पारिश अगर होता रहता है तो इसमें कलिया इसा से आती रहती है इसके अलावा देख सकते हैं ये वेडेलिया मेरे गार्डन से तो फिलहाल ये अब गाया भी हो चुका है मिली बग का टायक हुआ था उसके बाद मैंने कुछ केर मैंने इसके नहीं किया तो जिसके वज़ा से ये खराब हो गया था तो मैं अब इसके कटिंग क्रो कर रहा हूँ और लास्ट येर विंटर में मैंने इस प्लांट को भी हटा दिया था कम ही प्लांट रखा था तो जितना भी था वो गर्मियों में खराब हो गया तो अब मैं इसकी कटिंग ग्रो कर रहा हूं और ये कुछ गुल्दु पहरी और ये वे डेलिया की कटिंग मैं अपने नेबर के गार्डन से लेकर आया हूं और इसे मैं देख सकते हैं एक्स्ट्रा लीफ नोड आप पेल रहे हैं जो मैंने भी मिट्टी बनाया था उसी ताकि मिट्टी मैंने इस कंटेनर में डालाया और इसी में मैं इसे ग्रो करने वाला हूं और इन सभी का रिजर्व मैं 10 देख बाद आपके साथ शेयर करूंगा इसके लबाद जो कटिंग मैंने दूसर गुल्दाओदी की कटिंग ग्रो कर लूँगा और कुछी दिनों बाद मैं मेर्सी भी जाने वाला हूं तो इससा की जो ब्लैक कंटेनर होंगे वो मैं कुछ लियाओंगा गुल्दाओदी की कटिंग ग्रो करने के लिए या फिर जो ग्रो हो चुकी है उन्हें रिपॉर्ट करने के लिए ये बढ़िया रहते हैं 10 रूपीस में असानी से मिल पीचाते हैं और गार्डन में 3-4 साल तक तो बहुत ही असानी से फूल धूप में ये चलते रहते हैं अतनी असानी से खराब नहीं होते हैं देख सकते हैं रेन वाटर ही फिलाल मैंने इसमें डाला है और ये रखा हुआ है तो बारिश का पानी से पर पड़ता रहेगा इसके लावा इस कंटेने में मैंने धेर सारी कटिंग ग्रो किया था वीडियो भी आपके साथ शेयर किया था तो मैंने सोचा कि आज मैं इसका आपको अपडेट दे देता हूं तो सबसे पहले मैं ये संसे विरिय सिलेंडर का निकाला है देख सकते हैं बहुत ही बड़िया रूट इसमें आ चुकी है और क्योंकि मैंने खीचा है तो काफी सारी रूट टूड भी गई है इसके लावा ये फाइकस के वल दो तीन लीफ नोड इसमें थे और देख सकते हैं ये भी ग्रो हो चुका है तो आपको पता ही चला है कि ये ग्रो हो चुका है क्योंकि मल्टिपल सूर्स इसमें आ चुकी है इसके लावा ये है पिंसिल कैक्टस देख सकते हैं इसमें भी रूट आ चुकी है उखाने पर थोड़ी बाव टूटी भी है और मैंने भी इस कंटिनर को उठा कर देखा था तो क काफी सारा ये रूट बांड भी हो चुका है क्योंकि मल्टिपल प्लांट इसमें लगे हुए थे इसके अलावा ये है राखी बेल जो मैंने कट मैं नर्सी से लेकर आया था उसे अभी फिलहार मैंने रिपॉर्ट नहीं किया तो मैं सोचा हूँ कि फिलहार मुझे कोको कर लाना पड़ीगा क्योंकि वो अब खतम हो चुका है तो बारिश हो रहा तो आज मैं नहीं गया था अब देखते हैं कब जाने को मिलता है इसके अलावा देख सकते हैं ये है वो अमरेला पाम जो कि मैंने केवल पत्ते से ग्रोग किया था तो मैं सोचा हूँ कि आज मैं आपको दिखा दूँ किसे मैंने कैसे ग्रोग किया था वैसे वीडियो मैंने शेयर किया था लेकिन मैं सोचा हूँ कि मैं कुछ और प्लान तयार करना हूँ ताकि ये मेरे गाडन से क इनसे 12-inch कांटेनर में ग्रो करूँ और देखो कि तब इनके पत्तों का साथ कितना बड़ा होता क्योंकि अभी इनके पत्तों का साथ काफी छोटा है कि कांटेनर में भी बहुत छोटे हैं तो इस तक आप पत्ते लीजी एक्स्टा पत्तो को देख सकते हैं मैंने कट कर दिया है तो इस तक पत्तो को इस तरह से कट करके पानी में आप डाल दीजिए मैंने इसी तरह से ग्रो किया था डायरक सॉयल में मैंने इससे नहीं ग्रो किया था वो भी मैं कभी ट्राइ करूंग बहुत यसानी से ये ग्रो हो जाएगा इसके अलावा देख सकते हैं ये टर्टल वाइन इसमें देख सकते हैं सरसे ब्लूमिंग भी होने लगी है तो अब कुछी दिनों बाद ये प्लांट धीरे-धीरे खराब होने लगेंगे पूरी तरसे तो उखार आप नहीं होने लेकिन पत्ते पीले होने लगेंगे प्लांट दिखने में सुन्दर नहीं लगेगा तो देख सकते हैं ये एक और टर्टल वाइन की भी वेराइटी है लास्ट येर मैंने विंटर गार्डन में इससे उखार कर फेक दिया था तो अब मेरे गार्डन में फिलाल ये इतना ही बचा हुआ है एक कंटेनर में एक कटिंग गलती से गिर गई होगी तो उसी से ये फिलाल इतना बना हुआ है तो मैं सोच रहा हूँ कि इसकी में कुछ कटिंग ग्रो कर लेता हूँ ताकि ये मेरे garden में फिलाल हमेशा बना रहे है तो इसके लिए भी मैंने same soil mix ही तयार किया है बस इसकी cutting को आप नीचे इससे container में रख दीचे मैं तो फिलाल ऐसे ही grow करता हूँ इसकी cutting को बस इससे container में रख देता हूँ तो देख सकते हैं कोको पीट के clear इस पर बिचा दी है और rain water जो मैंने harvest करके रख था इससा के जो dip बे होते हैं वो मैं garden में रख देता हूँ बारिश का बारिश होती है तो इसमें पानी स्टोर हो जाता हूँ मैं कुक कटिंग ग्रो करने के लिए इंडो प्लांट में यूस कर लेता हूँ तो आप भी ऐसा कर सकते हैं इसके अलावा देख सकते हैं यह पूर्चुला का एक परसली नो पूर्चुला का कॉर्ण है जैसा कि मैंने बताया कि शाम को में वीडियो स्ट कर रहा हूँ और शाम को भी लगबद सब ही फ्लावर जो हैं वो खेक हैं तो यह था मेरे आज का वीडियो आई आई होप लेडियो पसंद आया हूँ वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को Like कि जेगा और अगर आपने अभी तक में चांग को सब्सक्राइब ना किया हो तो में चांग को जरू सब्सक्राइब कीजिए खाया तो चलिए मिलते हैं ले वीडियो में तब तक लिए हैपी गार्ने